आज कह दीजे आपको जो भी कहना है एक बार निकल जाएगा ना मन से तो आप बिल्कुल शान्त हो जाएगे आपका दिल हलका हो जाएगा नहीं होता क्योंकि ओदर्द जो है नासूर बन चुका ओधा पानी ग्रूप ओफ इंडस्रीज का एनुवल टर्नोवर है तीन हजार करूर कल्पना सरोज ने तरक्की के हर मुकाम कुछ हुआ और आज इनकी कमपनी में हजारों लोग काम करते हैं इतनी सफलता, इतना नाम, इतनी शोहरत ये सब इनको विरासत में नहीं मिला है ये सब इन्होंने कड़ी मेहनत से कमाया है आज की इस सफल बिजनेस वुमेन का कल कुछ ऐसा था जिन्दगी हर कदम एक नई जंग है और वाके जिन्दगी एक जंग ही है लेकिन उस दक्ष के लिए जंग नहीं है जो इस जंग को हरा कर साहस के साथ, हिपमत के साथ आगे बढ़ता है और लाखों करोडों लोगों के लिए एक मिसाल बनता है एक इंस्पिरेशन बनता है ऐसी ही एक मिसाल है कल्पना सरोज सी उनके बारे में जितना कहा जाए न कम है दो रुपे कमाने बाली सरोज ची आज की रेट में सालाना तीन हजार करोड कमाती है आपको क्या लगता है कितना कठी और कितना मुश्किल रहा होगा उनके लिए एक वक्त था जब वो एक दिन का दो रुपे अलिती थी सोचो कितना कठी परिश्रों कितनी मेहनद करके वो आज इस मुकाम पर पूची है सक्सेस्फुल बिजनिस डुमेन बनी है मेरे पिता जी पुलिस हवलदार थे उनकी पगार तीन सो रुपे थी तो जाहिर सी बात है कि तीन सो रुपे में हम तीन बेहने दो भाई मेरे दादा जी चाचा जी सब मतलब उसी परिवार में उस तीन सो रुपे में पलते थे तो आप समझ सकती थी कि परिस्तिती कैसी होगी तो ऐसे में आपकी पढ़ाई कैसे हुई? किस तरह से? पढ़ाई ठीक नहीं हुई क्योंकि उस जमाने में मतलब आज से हम पचास साल पीछे अगर जाते हैं तो वैसे भी मतलब स्त्रियों को ज़्यादा पढ़ाया नहीं जा सकता था क्योंकि समाज ये सोचता था कि स्त्रियों को पढ़कर करना क्या है आखिर चुला चक्की के सिवा है क्या तो इस तरह से थाई और उस पर से मैं दलित समाज से थी तो फिर मेरी समाज की तो बाती कुछ और थी मेरे मामा जी तो ये कहते थे कि लड़कियों को पढ़ाना ठीक तो खेर है ही नहीं लेकिन उनको जादा देर घर में रखना मतलब जहर की पुड़ियों को घर में रखने के बराबर है अच्छा एक बात बताईए जैसे कि आपने बताया आपके घरवाले जादा नहीं चाहते थे कि आप पढ़े लिखे पर आपके खुद की इच्छा थी आगे पढ़ने की बहुत इच्छा थी मेरी पढ़ने की मैं मतलब अपने स्कूल में काफी एक हुशा स्टूडन्स समझी जाती थी जी हाँ और मैं काफी पढ़ लिखकर आगे बढ़ना चाहती थी पर बढ़ना सी भी से मैं पढ़ना सकी बचपन में ही उम्र के बारा साल में ही मेरे मामा ने जबरदस्ती शादी का प्रस्ताव मेरे पिता जी के सामने रखा बारा साल की एक छोटी सी उमर में जब बच्चियां आमोमन तोर पे गुड़े गुड़ियों की शादी करती है ऐसी उमर में कलपना जी की शादी हो गई कलपना जी आपकी शादी सुधा जिंदगी कैसी रही है? मेरी शादी सुधा जिंदगी जिस तरह का सपना में ने देखा था बच्पन में ही सही, शादी तो खेर होई गई थी तो सोचा था कि कुछ अच्छा घर होगा, परिवार होगा लेकिन जब मैंने देखा कि वो घर परिवार तो खेर ठीक था ही नहीं चोटी-चोटी बातों के उपर मार, पिट, जगड़ा, फसाद इस तरह से होगा अगर मैंने खाना बना लिया, खाना भी बनाना था मुझे कम से कम 12 लोगों का खाना बनाना था बारह सेल की बच्च की इतना सारा खाना बनाएं तो जाहीर सी बाते हैं, जोटी-मोटी गलती हो उसकती है मैं सारा काम कर लेती थी लेकिन मुझ में भी एक छोटी सी एक एए था कि मुझे वो बरदाश्नी होता था वो बद्बू वगर वो बच्चों का साफ करने के लिए तो इससे जिंदगी जिसे नर्व भरी जिनदगी जिसको कहा जाएगा ऐसा था और फिर यही कोई छे में मेरे किताजी आगे आप आप रोई है मतीज हम समझ सकते हैं कि 12 साल की उमर में एक बच्ची की एक बच्ची की आच्छी शादी हो जाती है और इस तरीके से उनके साथ भी हो रहे और मैं मैं सूस कर सती हूं आपका क्या दर्द है कि अधर इतना बयान है कि आज भी मुझे बात याद करते हुए रोना आजाता है अज कह दीजे आपको जो भी कहना है एक बार निकल जाएगा न मन से तो आप बिलकुल शानत हो जाएगे आपका दिल हलका हो जाएगा तो नहीं होता, क्योंकि वो दर्द जो हनासुर बन चुका वो नहीं होता क्या बरताफ करते थे वो लोग आपके साथ मतलब एक बच्ची को डराया जाएगा, धंकाया जाएगा, मारा पिटा जाएगा तो इससे बुरा और क्या दर्द हो सकता है, वता ही नमाप मुझे तो मेरी फिताजी जब मुझे मिल लिए आये देखने-क ली उन्होंने जब देखा तो मेरी नदद लगी पहचान ने सके कि मेरी बेटी है क्योंकि बाल की सारी जटा बन चुकी थी कपड़े फटे फुराने थे, मार खागागे बिलकुल पै, मनी हालत कराब हो चुकी थे तब फिर मेरे पिताजी कहने लगी कि मैं अपने बेटी को ले जाओंगा साथ में तो उस पर भी उन लोगों ने बहुत मतलब जखड़ा फसाद कि अधर के नहीं ले जा सकते हैं तो मेरे पिताजी मुझे वापस ले गए घर और घर ले जाने के बाद में फिर उनने बहुल जाओ साब कुछ एक बुरा सपना समझ के आप माई के वापस आवे ही आप अपने प करें था माई जाओ किती तो इतना दर्द जिंदगी में देखा था तो मन भी लगता था स्पूल में फिर समाच जो है वो तोड़ासा अलग अलग टाइप की बात करेंगा जहीं एक सब्सक्राइगी एक्सेप नहीं करता समाच तो इस तरह से जब बाते सुनती रही मैं तो म तो मेंHHHHän फिर मैने कोइजन से खरीदने की कोशिट की लेकिन पडुजन किसे पता नुझ आ लेकिन हमारे गायों में खटमरा वगरा बहुत होगा करते थे तो वो खटमल मारने की दवा टिक्टेंटी कोई थी तो मैंने जाके तीन बोतल खरीद ली कि कहीं कोई यह ना हूँ कि मैं थोड़ी जहर पहले पी लिया और बज गई तो मैंने वो तीनों बोतल पी लिया सारा जहाग बहरा था मूंसे क्योंकि तीन बोतल एक साथ पी लिया था ना फिर अजू बजू के लोग आ गए फिर उन्होंने कहा कि इसने यह पॉज़न पी लिया है और यह मतलब डेंजर है मतलब बचने ही सकती नहीं है बचने की तो इसको अकोला लेके जाए वो मुर्तिज जहर पीना जी तो हमारे पुलिस वाले की बेटी है तो हमारे पुलिस टेशन की बदनाम हो जाएगी तो अच्छे सेचा डॉक्टर जू भी है तो उन्होंने कोशिच की वहां से अकोला से मुर्तिजापूर में कोई डॉक्टर आए और इस लड़की को बच आए तो काफी को पुलिस यह था कि क्या किया तोने, क्यों पिया जहर, अगर तू मरगई होती तो लोगों ने क्या कहा होता? कि महाधियों कि लड़की ने जरूर कुछ किया होगा जिसकी वजे से लड़की मर गई और पिर वह बात मेरे दिल तक इतनी गहरा इतक चुप गई कि अब नहीं, जिसना सब देखने के बाद फिर से साहस जुटाया और वो दुनिया के सामने प्रूफ करना चाहती थी कि मैं कम्जोर नहीं। कम्जोर नहीं। मैं भी कुछ अप कर के दिखाऊंगी। क्योंकि मैंने वहां कोशिश कर ली काम करने की। मैंने सोचा पहले पुलिस में ही जाऊंगी क्योंकि मेरी पिता जी पुलिस में थे तो और उसी वक्त लेडिस पुलिस की पहली बारी मतलब भरती शुरू हो गई तो मैं खुद वहां के यसपी की पास गए और उनको मैंने कहा कि मुझे मतलब भरती कर वालो तो उन्होंने दे और इसा करके उन्होंने जाने के लिए कैय दिया मैंने नर्सिंग के लिए कुसिस कि उसमें भी नहीं हो लाक मैं यह बी सोचा कि क्योंने मैं जाघी में चली जाओं तो अपने देश के कामा आज़ोंगी बिलकुल तो वह पर नहीं हो सका उम्र और पढ़ाई दोनों कमपड फिर मैंने यह सोचा कि मैं क्या करूंगी क्योंकि गाओं में कुछ भी नहीं है और ना कोई कमपनी है ना कुछ है तो फिर वो खेती में काम करना होगा और खेती में मुझे काम नहीं करना था तो फिर मैंने माह से कहा कि मैं मुझे जाओंगी वहां पर बड़े-बड़े मिल्स कि अगर अपने नहीं जाने दिया तो अब मैं ट्रेन के नीचे चली जाओंगी ताकि फिर बचनी की कोई उमीद ही ना रहे क्योंकि मुझे जीना है कुछ करना है अपने बल्बू उते पे रहना है दुनिया को कुछ कर दिखाना है मेरी माँ ने पिताजी से कहा कि इस लड़क करने का काम करते थे दादर ब्रीच के नीचे रेलवे कॉटर से तो वह अकसर अपना काम करते थे पापड बेचिते तो किसी एक गुजराती फैमिली के साथ में उनके कफी अछे रिलेशन थे तो उनको मैंने कहा कि मुझे सिलाई आती है टीचिंग करना जानती हूं मैं तो करता है मैं तो मिघये तो मुझे होजरी कंपनी में ले गए वह नो दे गाइन ते कि मुझे लेकर गए कर गये तो ममने इतनी डरी हूए थी कि मुझे उसने दिया कि ठीक ह काम करण जानती हो तो यह मसीन पर बैठो काम करो जब मैं तो मैं बैट Xiaomi जोडे उनसे कि नहीं मैं तो गाहूं से आयू हूं प्लीज मुझे कुछ भी काम दीजे लेकिन काम दीजे तो वो जो अस शक्स जो पडूस में था गुजराथी फैमिली के वो जो मुझे लेकर गया था तो बला यार इसको कोई घलपर वगरा काम दे तो लेकिन दे दो तो है मैंना दो रुपे रोज काम दागा काटने वाला काम जो सिल के आते थे कपड़े तो उसका जो एक्स्टा दागा होता तो उसको काटना है तो वो काम फिर मुझे उन्हें दे दिया लेकिन मैंने जादा दी नहीं किया हो क्योंकि जब मेरे दिल से डर चला गया तो ये लोग लांच के लिए उंच के लिए चले जाते थे ते या टी टाईम में चले लड़की लड़ीअ बाहर तो भी फिर चुपके से देख थी कोई है नहीं है तो इस MURसिष एकि आती है आती तो है फिर मुझे कम नहीं चल रही है तो ये सोच कि पिर मैं फिर से बैड जाती था थी औ में जाए दोख़ चलने की कोशिच करती थी तो मसीन फिर मेरे चलने लगगी क्योंकि अटिल निकल दिल निमाग से तो फिर मैं ने उस इंचास से चहा कि मुझे मुझे मसीन बैठना है और मैं कारीगर हूं मैं काम कर सकती हु यहां पर तू नहीं निका कि रहा कि यहां टू अ एक मेना पूरा इस में कर लो, फिर तुमको हम दे देंगे मसीन पर बैठने के लिए. एक मेने में मैंने वह काम किया और एक मेने के बाद में जब कारीगर बोलकर मसीन पर बैठी, तो उस वक्त मैंने सवा दो सौ रुपे कमाया. तो मेरे जिन्देगी में मैंने पहली बार उस वक्त सो रूपे देखे कि कैसे सो रूपे होते हैं कुछ लोग किस्मत के सहारे आगे बढ़ते हैं कुछ दौलत के और कुछ लोग ताकत के पर सबसे आगे वो ही निकल पाते हैं जो मेहनत के भरोसे आगे बढ़ते हैं। सिर्फ दो रुपे रोज का कमाने वाली एक लड़की आज 3,000 करोड की मालकीन है। यह सब हुआ कैसे हैं। यह सब आपको बताएंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद। स्द्री शक्ति, स्द्री शक्ति जैसा कि आपने बताया कि यहां आकर आपने सबसे पहले कमाई सिलाई से की। तो उसके बाद आप आगे कैसे बढ़ी। जब मेरे परिवार का एक बोजनी कहा जाएगा, फर्ज कहा जाएगा जिसको, क्योंकि मैं बड़ी बेटी थी, तो मेरे मावाप, मेरे बेन भाई, तो मेरे फर्ज बनता था कि मैं उनके लिए कुछ करूँ। तो इसलिए मैंने उन्हेंने मुंबही बुफला लिया यहां पर, तो घर मैंने इक मुछ बिले लिया, तो मैं हाजना इस सिलाही में शुरू कर लिया। कुछ ब्लाउस बना लेती थी, कुछ ड्रेसेस बना लेती थी, क्योंकि मैं वो सीख चुकी थी मैं गाउं में ही, और काम पी बिजाती थी, इसी बीच मेरी एक बहन थी, जो बीमार होगी, छोटी मोटी दवा कुछ करते रहे उसकी, लेकिन फिर पता चला कि नहीं, वो पेट म जब मेरी बहन हो गए तो तब मैने सूचा कि पैसा कितना ज़रूरी होता है, हो सकता है कि मैरे पास उस Вक permission मैं नहीं जानती थी कि वो जो तिवा फुले जो गोर्मेंट की स्कीम होती थी जो मेंस जो दलित लोग है उनके लिए वो था तो वो उजे वहां पर लेकर गए और मैंने वहां पर लोन लिया आपको लोन मिल गया तो लोन के बाद फिर आपने उस पैसे से क्या किया मैंने उस वक्त उसका एक फरनीचर का दुकान ले लिया मतलब दुकान भाड़े से लिया और फरनीचर का शुरू किया बु टिकत मैंने सोचा गर में दो तिन मसीन भी डाल दोंगी तो घर में चल जाएगा उसके लिए दुकान की जोरत नहीं पड़ेगी क्योंकि वहां उलासनगर में इसे था न कि वहां पर कु तो उस वक्में इस तरह से सोचा और में इसके साथ में स्टार्ट किया तो अब यह बताएगे कि फरनीचर के बिजनस से अप रियल स्टेट में कैसे आगी एक लिए एक लिए उसा था था कि उसके उपर गॉर्मेंट का कुल सिलिंग सारे एक्ट लगे हुए थे तो मुझे उसके लिए मेरे पास तो पैसे नहीं थे एक लाग रुपे में बेच रह था तो तो उसको दूंगी तो उसने का कि मुझे एक लाग रुपे भी मिल जाते है तो मतलब मेरा काम चल जाता है बाकी के बाद में भी देंगे तो चलेगा तो मैं यहां वहां से करके उसको कैसे भ मतलब बेच नहीं पारा था मतलब इनके साहस ने एक धाई लाग की जमीन को पचास लाग का कर दिया कमाल है पिर यह हुआ कि जमीन क्लियर हो गई तो उस प्लॉट का क्या करेंगे बिल्डिंग बनाएंगे जाहिर सी बाते क्योंकि मैरे पास को पैसे है ने तो फिर मैंने एक पार्टनर को चुना सिंदी पार्टनर थे मेरे उनको मेंने कहा कि ठीक है यह जमीन मेरी है और बनान आपको है तो कैसे परसेंड़ेज रहेगा तो 65% उनके थे और 35 मेरे थे इस तरह से हम लोगों ने वो तो इस तरह से मैं मतलब सीडी दर सीडी आगे चलती रही बहुत मज़ा आपका सफर सुनके लेकिन अब एक एक सिक्रेट साब एक परदा हटाईए कि आप कमानी ग्रूप ऑफ इंडास्ट्रीज की मालकीन कैसे बन गई कमानी की जो लोग थे दो हजार में मेरे पास आए तो उसमें भी काफी सारी लिटिकेशन थे जब लिक्विडेशन में जा रही थी तो उसका भी बड़ा इसा इतिहास रहा है क्योंकि हमारी देश की पहली एसी कंपनी है जिसको सुप्रिम कोट ने पहली बार वर्कर को चलाने के लिए दी मालिक को जिरो कर दिया और वर्कर को मालिक बना दिया यह हमारी देश की पहली कमपनी एसी है और ऐसी कंपनी को वर्कर चला ने सके क्योंकि वर्कर होते है अकिर साड़े 3,000 मालिक अगर बन जा तो काम कोन करेगा यह एक बड़ा सा सवाल था लेकिन सुप्रिम कोट ने तो कुछ कर देख दो नहीं मिले का मैडम आप इसको ट्रिकोर लो करकर तो मैंने बहुत सोचा कि मैं कैसे कर सकते हूं लेकिन मैं यह भी सोचा कि क्यो नहीं कर सकते हूं जब मैं हर काम कर रहे हूं है तो बिल्डर भी नहीं थी, तब भी मैं बिल्डर बनी की नहीं. तो हर नया काम मेरे लिए एक नया चालेंज था. ताले हैं.